ये गेम ये है कि ये चाइना और अमेरिका की लड़ाई है और जो बैटल ग्राउंड है, जो मैदान जंग है, जो युद्ध भूमि है, वो पाकिस्तान है। एक बात है कि हां, उमर अता बंदियाल सीधा सीधा इमरान खान की साइड ले रहा है और ये मुझे इमरान खान को सरेआम फांसी दे दो, यानी कि इकट्ठा करो हजार दो हजार लोग, चौक के बीच में फंदा लगाओ। साजिश है, पूरी साजिश है, कोई नहीं चाहता कि पाकिस्तानी तरक्की करे। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं the Chanakya dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों, पाकिस्तान में जो असली कॉमेडी होती है ना, इनकी सड़कों पे नहीं, इनके टीवी स्टूडियोज में नहीं, इनकी पार्लियामेंट के अंदर होती है यार। जिनको नेशनल असेंबली बोलते हैं पाकिस्तानी, उधर जितनी कॉमेडी होती है आप विश्वास नहीं करेंगे, आप भरोसा नहीं कर पाएंगे। अब आप देखिए, एक बंदा है और वो पार्लियामेंट के बीचों बीच, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो, जिसको पाकिस्तान में नेशनल असेंबली बोलते हैं, तो एक पार्लियामेंटेरियन है, वो क्या कहता है, उसका नाम है राजा रियाज अहमद खान। ये कहता है कि भाई इमरान खान को सरेआम फांसी दे देनी चाहिए थी, इमरान खान को सरेआम फांसी दे दो, यानी कि इकट्ठा करो हजार दो हजार लोग, चौक के बीच में फंदा लगाओ, इमरान खान को खड़ा करके टांग दो। ये चाहते हैं भाई साहब, और ये पार्लियामेंट में बोल रहे हैं। ये बकवास अगर कोई टीवी स्टूडियो में करता तो हमें समझ में आती, ठीक है, आपको भी समझ में आती, मुझे भी समझ में आती, क्योंकि वहां पे क्या होता है, टीवी स्टूडियो में पारा हाई हो जाता है लोगों का, किसी ने कुछ बोला, किसी ने कुछ बोला, तो तू तू मैं मैं में क्या होता है कि ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, तो लोग बोल देते हैं। और ठीक है, जो लोग बोलते हैं अक्सर वो लोग कॉमन सिटीजन्स होते हैं, एक्सपर्ट्स होते हैं किसी ना किसी फील्ड में, तो जो बोले उसका इतना कोई असर नहीं। लेकिन parliamentarian elected by the people of Pakistan, वो पार्लियामेंट के फ्लोर पे, नेशनल असेंबली के फ्लोर पे बकवास कर रहा है, कह रहा है इमरान खान को टांग दो। कहता है फांसी लगाना तो दूर, जो कोर्ट है, ठीक है, जो अदालतें हैं पाकिस्तान की, वो इमरान खान का ऐसे स्वागत कर रही हैं जैसे उनका दामाद होगा। फिर यह बंदा कहता है कि अगर इमरान खान, इमरान खान को कहता है यहूदी एजेंट, अगर इस यहूदी, पता नहीं यहूदियों के साथ क्या प्रॉब्लम है, यहूदियों ने तो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा पाकिस्तानियों, लेकिन हर समय यहूदी एजेंट यहूदी एजेंट तुम्हारे दिमाग में रहता है, ठीक है ना। अगर ये जज इस यहूदी एजेंट यानी कि इमरान खान से इतने खुश हैं, तो इनको कहिए कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन कर लें, इनके पास कुछ सीटें खाली पड़ी हैं, ज्वाइन कर लें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। और आगे से जब भी इलेक्शन लड़े जज, ये पीटीआई के टिकट यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट से लड़ें, उनकी जगह वो जज लाके आए या वो जज लाए जाएं जो कि एक्चुअली लोगों को इंसाफ दे सकते हैं। अच्छा देखिए, इसमें दो तीन चीजें हैं। बकवास तो करी इस आदमी ने, ठीक है, जो इसको नहीं करनी चाहिए थी। आप किसी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को ऐसे नहीं कहते इसको टांग दो, इसको फांसी दे दो, सरेआम फांसी दे दो, और वो भी पार्लियामेंट में आप बकवास कर रहे हैं, ठीक है ना, ये तो बहुत ही गलत चीज है, मैं इसको कंडेम करता हूं। लेकिन एक बात है कि हां, उमर अता बंदियाल सीधा सीधा इमरान खान की साइड ले रहा है, और यह मुझे नहीं लगता कि किसी चीफ जस्टिस को करना चाहिए या किसी भी जज को करना चाहिए, लोअर कोर्ट का, हायर कोर्ट का। मैं आपको बताता हूं, India में भी ऐसे डिसीजंस होते हैं कि एक पार्टी खुश होती है, एक पार्टी नाखुश होती है।
लेकिन जजों के लिए कोई ऐसा नहीं बोलता यार India में, कभी ऐसा नहीं। मैं, ये शायद मेरी गलती है कि मैं पाकिस्तान और India के जुडिशियल सिस्टम को कंपेयर कर रहा हूं, यही अपने आप में बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा पाप है, क्योंकि वहां पे जुडिशियल सिस्टम तो है नहीं। ठीक है, हमारी जुडिशरी के साथ प्रॉब्लम हो सकती है, केसेस लेट होते हैं, ये सब होता है, लेकिन it is a respected institution, चाहे ऑपोजिशन वाले हों चाहे रूलिंग पार्टी हो, कॉमन मैन। एक बार जज आ गया, एक बार Bharat में जज अपनी कुर्सी पर बैठ गया तो boss, he is the he is the he is the you know leader, he is the boss. और जज साहब जो कहेंगे वो सबको मानना पड़ेगा, मैं भी मानूंगा, आप भी मानेंगे। पाकिस्तान में ऐसा नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर उन्होंने दावा बोल दिया यार, ये अलग ही लेवल के लोग हैं। फिर कहते हैं हमें इंसाफ नहीं मिलता। Jamiat Ulema-e-Islam, ये एक, एक ग्रुप है उलेमाओं का, इनके अंडर काफी सारे मदरसे हैं। उन्होंने क्या करा है कि इन्होंने चढ़ाई कर दी इस्लामाबाद में, ठीक है। इन्होंने, ये मौलाना फजलुर रहमान है, मौलाना फजलुर रहमान जो पीडीएम का चेयरमैन भी है और ये इसका भी चेयरमैन है, जमायत उलेमा इस्लाम, फजल फैक्शन है। इसने इस्लामाबाद पे चढ़ाई कर दी। इसने बोला अच्छा बेटा इमरान खान, तुम अपने बंदों से अगर पाकिस्तान जला सकते हो और बहुत बड़े तुर्रम खान बन सकते हो तो तुमसे बड़ा तुर्रम खान तो मैं हूं, ये ले दस हजार बंदे, अब हम भी जलाएंगे पाकिस्तान को। अब इनके बीच में कंपटीशन लग गई कि पाकिस्तान में कौन अच्छा तेल छिड़क सकता है और कौन माचिस की तीली जला सकता है। ये आपने इमेजेस भी देखी होंगी, ये देखिए आप इमेजेस देखिए जिस तरीके से ये कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे को लांग के जा रहे हैं लोग। यार ये एक, मैं पाकिस्तानियों से एक बात पूछना चाहता हूं भाइयों, जब आप खुद की इज्जत नहीं करोगे फिर आप ये कैसे उम्मीद कर सकते हो कि Bharat या दुनिया भर के देश आपकी इज्जत करें? आप तो खुद की रिस्पेक्ट नहीं करते। जजेस में हो सकता है इंडिविजुअल बाइसेस हो कोई, is this the way to treat the Supreme Court? तुम लोगों ने बिल्कुल ही बेड़ा गर्क कर दिया यार। आप लोग, मुझे नहीं समझ में आ रहा। The convoy from Peshawar will will be led by Maulana Ataur Rahman. एक मौलाना अताउर रहमान है, वो कॉन्वॉय लीड करेंगे। मौलाना अताउल हक दरवेश वो भी हैं, सैयद हिदायतुल्लाह शाह ये भी हैं, मुफ्ती फजल गफूर ये भी हैं, मुफ्ती उबैदुल्लाह, आसिफ इकबाल दौदजई और बाकी लोग। अंसारुल इस्लाम एक ग्रुप है, सिक्योरिटी विंग है जेयूआईएफ का, ठीक है ना। इसमें दस हजार इसके एक्टिविस्ट, ये आपको दिख जाएंगे खाकी वर्दी पहन के, हाथ में डंडा और डंडे में सफेद और काली पट्टियां लगी होंगी, ऐसे टेप लगा रहता है ना, ये इनके डंडे, ये इनकी खास पहचान है। और इनका झंडे में भी देखना, सफेद झंडा होगा, उसमें ब्लैक ऐसे वो होंगे पट्टी सी लंबी सी, जैसे अमेरिका का फ्लैग में व्हाइट में रेड होता है ना, तो इनके व्हाइट में ब्लैक आपको ऐसे दिख जाएंगे पट्टियां। वो Jamiat Ulema-e-Islam का फ्लैग है, राइट। अच्छा, एक और खबर है पाकिस्तान से यार, मैं तो बता रहा हूं या भगवान ही बचाए इस देश को।
यहां पे पाकिस्तान आर्मी ये कह रही है, आर्मी चीफ ये कह रहा है पाकिस्तान का, ठीक है, जनरल आसिम मुनीर ये कह रहा है कि जिन लोगों ने फौज, फौजी ठिकानों के ऊपर, चाहे कोर कमांडर का घर हो, चाहे जीएचक्यू हो या फिर एयर बेसेस हो, जिन्होंने इनके ऊपर चढ़ाई करी है उनको फौजी कानून के तहत हम ट्राई करेंगे। अब आप समझने की कोशिश करिए बोल क्या रहा है ये, वो नहीं बोल रहा जो आप समझ रहे हैं अभी। अब आप और समझिए क्या बोल रहा है। ये बेसिकली कह रहा है कि ये मार्शल लॉ लग चुका है एक तरीके से। मार्शल लॉ में क्या होता है? मार्शल लॉ यानी कि फौजी कानून। जब आप कुछ लोगों को फौजी कानून के तहत ट्राई करेंगे, फौजी कानून के तहत आप उनके मुकदमे चलाएंगे, राइट, तो फिर तो मार्शल लॉ लग गया पाकिस्तान में। यानी जो भी फौज के खिलाफ बोलेगा, जो भी आवाज उठाएगा, अल्लाह अंदर टांगो इसको, जेल में डालो, गोली मारो, फिर तो आपने यही करना है। और मुझे एक बात समझ में नहीं आई, ये कहते हैं कल ना कल मैं बैठा था टीवी पे, रात के दस बजे का डिबेट थी कल रात को यार, and I was very shocked. वहां पे पाकिस्तानी पैनलिस्ट बैठ के यार जस्टिफाई कर रहा है, वो वो बंदा जस्टिफाई कर रहा है, कह रहा नहीं बिल्कुल ठीक हुआ, इनके ऊपर फौजी कानून लगना चाहिए। ओ भाई तू सिविलियन है, जैसे हम भारतवासी हैं, मैं खुद फौजी हूं यार, मैं खुद फौजी हूं और मैं इसके लिए बहुत शुक्रगुजार हूं कि सिविलियंस हमारी इज्जत करते हैं, लेकिन एक फौजी होने के नाते मैं आपसे बेहतर नहीं हूं, मैं आपसे बड़ा नहीं हूं। इस देश की सेवा करनी है, भारतीय सेना को सेवा करती है। पाकिस्तान में उल्टी गंगा बह रही है यार, वो कह रहे पूरे देश हमारी सेवा करे। अब वो कह रहा है, देखिए आसिम मुनीर, जनरल आसिम मुनीर जो है वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि मिलिट्री फौजी कानून के तहत सिविलियन को, यानी आप समझ रहे हैं फौजी कानून मतलब ये उंगली टेढ़ी कर दी पाकिस्तानी फौज ने। और इसमें एक और चीज है जो नहीं कह रहा है, जो कि होगी अगर ये इन्होंने लागू कर दिया तो क्या होगा, मैं आपको बताता हूं दोस्तों। किसकी वजह से दंगा भड़का था, सोचिए जरा, किसकी वजह से दंगा भड़का था? कोई तो होगा जिसकी वजह से दंगा भड़का होगा, वो था इमरान खान। तो क्या पाकिस्तान की सेना इमरान खान को भी ट्राई करेगी मिलिट्री लॉ के अंडर? क्या इमरान खान के ऊपर भी केस चलेगा मिलिट्री लॉ के अंडर? आप इसके नतीजे समझ रहे हैं? They are pushing the country towards definite civil war. एक पहले इमरान खान ने अपने बंदे ले आया सड़क पे कि तुम जला लो, फिर मौलाना ले आया तुम जला लो, अब ये कह रहे हैं कि हम तुम्हें इसमें ट्राई करेंगे उसमें ट्राई करेंगे। ओ यार, अगर तुम्हें हर चीज फौज को करनी है तो ये बंदियाल साहब को घर भेजो ना अपने, फिर बंदियाल साहब को बोलो सर आप घर पे बैठे, हमें आप पर भरोसा नहीं है। What is this nonsense? ये कौन सी कंट्री है जो अपने आप को डेमोक्रेसी कहती है? पाकिस्तान डेमोक्रेसी नहीं है, लेकिन छाती ठोक के कहती है कि हम लोग डेमोक्रेसी, क्योंकि हमारे और डेमोक्रेसी में इलेक्शन के अलावा भी दस और चीजें होती हैं। Election not the only thing, ठीक है ना। इलेक्शन तो ईदी अमीन ने युगांडा में भी करवाया था जिसमें वो जीता था। तो election are not a barometer of anything at all. लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूं, मेरा मेरा पॉइंट ये है कि आप एक सिविलियन को, Bharat में भगवान ना करे कितनी भी गड़बड़ हो जाए, मैं कभी नहीं चाहूंगा कि कोई हमारा सिविलियन दोस्त हो या कोई भी हो हमारे जो इंडियन सिटीजन हो, वो मिलिट्री लॉ, और military is suppose to serve the nation. ये हमारी जो है, इसलिए हम कहते हैं armed forces we are a service. हम सेवा करते हैं, हमें इस देश के लोगों की, देश के संविधान की और देश की सेवा करनी है। और जहां पे, जहां तक बात संविधान की है, जहां तक बात संविधान की है, जहां तक बात you know देश की है, तो हम लोग देश के सेवक हैं। भारतीय सेना की बात कर रहा हूं, नौसेना, वायुसेना, हम लोग मुल्क के, इस देश के सेवक हैं, हम Bharat मां के सेवक हैं। ऐसा नहीं हो सकता यार कि मतलब मैं किसी को बोल दूं क्योंकि major Gaurav Arya ex army officer है और उसकी लॉयल्टी फौज के साथ है, मैं बोलूं कि जी आ जाओ जी, everybody should be tried under military law. पता नहीं यार क्या बच्चों जैसी हरकतें इनकी यार, मैं I am very surprised. और इसमें कई पाकिस्तानी सपोर्ट कर रहे हैं, हाँ जी हाँ मिलिट्री लॉ होना चाहिए। क्यों होना चाहिए भाई? मास अरेस्ट कंटिन्यू, 340 लोगों को जिन्ना हाउस, जो कोर कमांडर का ना, जिसमें पतलून उसकी लटका दी थी कोर कमांडर की, आपने फोटो देखी है? लाहौर का कोर कमांडर सलमान भट्ट, उसकी जो पतलून थी ना, पतलून चोरी करके उसकी लोगों ने डंडे के ऊपर लगाई और कोर कमांडर लाहौर की पतलून टांग दी। तो तभी तो आर्मी चीफ ने बोला था तू अपना घर अपनी पतलून नहीं संभाल सकता यार, तू मुल्क क्या संभालेगा, तू हट। तो उसने निकाल दिया उसको, ठीक है ना। अब इन्होंने 340 बंदे अरेस्ट करे हैं कोर कमांडर के घर पे जो अटैक हुआ था, ठीक है। और इसमें बोला गया है कि आपने कोई वैल्यूएबल चीजें चोरी, वैल्यूएबल क्या, उसने कोरमा चोरी करा था यार उसने। वो चाचा, चाचा की फोटो दिखाओ यार, एडिटर साहब चाचा की फोटो दिखाओ पहले। चाचा मैं आपको सैल्यूट करता हूं चाचा, और आपके चरण कहां हैं पहले ये बताओ मुझे, आपके चरण कहां हैं चाचा? आपने कोरमा चोरी करा है, आपको निशान हैदर देना चाहिए। You you are I mean the goat, greatest of all time. आपने कोरमा चोरी करा है। I have never heard of korma being stolen in my life. चाचा ने चोरी करा है, चाचा को इनाम दिया जाए। देखो पंजाब पुलिस ने बोला है कि दो सौ बयानबे और हमने बंदे जो अटैक और वैंडलिज्म कर रहे थे हमने उनको धर पकड़ा है। और total number of arrest of PTI workers in Punjab, सिर्फ पंजाब में, पाकिस्तानी पंजाब में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जो 9, 10 और 11 तारीख को जो वायलेंस हुआ था, 9 और 10 को ज्यादातर जो वायलेंस हुआ था, उसमें तीन हजार एक सौ छियासी, तीन हजार एक सौ छियासी बंदे अभी तक अरेस्ट हो चुके हैं। अब एक बात बताओ यार, ये 3186 जो भी बंदे हैं, इन सबको क्या फौजी कानून के तहत आपको करोगे?
या आप बोलोगे कि नहीं बाकी तो इन्होंने सिविलियन इंस्टीट्यूशंस पे अटैक करा है तो ये सिविल कोर्ट डिसाइड करेंगे, लेकिन जो हमने वो जो 200-300 बंदे अरेस्ट करे थे इनिशियली, जिन्होंने कोर कमांडर के घर पे हमला करा था, जीएचक्यू के घर पे हमला, जीएचक्यू पे हमला करा था, पाकिस्तानी हेडक्वार्टर्स, उसको हम मार्शल लॉ के तहत उनको या उनको मिलिट्री लॉ के तहत हम पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत हम उनको जज करेंगे। ये सोचने वाली बात है यार। आप मुल्क को बिल्कुल इन्होंने तेल छिड़क दिया है। मैं आपको बताता हूं क्या हो रहा है पाकिस्तान में। इन्होंने अपने मुल्क के ऊपर तेल छिड़क दिया, पेट्रोल छिड़क दिया, अब पागल घूम रहा है ये जलती हुई माचिस लेके कि कहां से जलाऊं। ये हो रहा है पाकिस्तान में, ठीक है ना। 7000 PTI workers, leadership, women jailed as part of plans to ban party. Imran Khan ये कहता है कि पूरे पाकिस्तान में 7000 से ज्यादा, ये इमरान खान के बयान है कि 7000 से ज्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर, जिसमें शामिल औरतें, शामिल बुजुर्ग, शामिल सब कुछ, इनको अंदर कर दिया है। और ये प्लान है इसको बैन करने का हमारी पार्टी को कि without any investigation into who was responsible for arson of a government building और dozens of deaths of unarmed protesters by bullet wounds, around 7000। ये कह रहा है इमरान खान, कह रहा है कि भाई आपने कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं करा, आपने कोई तहकीकात नहीं करी, आपने 7000 बंदे अंदर कर दिए क्योंकि आप चाहते हैं कि मेरी पार्टी बंद हो जाए, आप चाहते हैं कि इमरान खान की पार्टी बैन हो जाए। Meanwhile these goons are being facilitated by our security agencies to take over the Supreme Court and subvert the constitution. अब ये कह रहा है कि ये जो गुंडे हैं, ये Jamiat Ulema-e-Islam के ऊपर बोल रहा है गुंडे, कि अब इन गुंडों को आप इनको फैसिलिटेट कर रहे हो, इनको आप इनको आप you know you are giving them you know all the way, आप जाइए, आपको कोई रोकेगा नहीं, you have a free pass, आप पे कोई पुलिस एक्शन, कोई रेंजर्स का एक्शन नहीं होगा, आप जाओ और सुप्रीम कोर्ट घेर लो। ये इमरान खान का कहना है। इसमें ना मैं आपको बताता हूं, यूएस यूएस का बड़ा मजेदार रोल है India में। मैं बता रहा हूं यूएस इतना दोगला है ना, अब मुझे पता लगता है कि पाकिस्तानी सीखा कहां से दोगलापन यार, जहां से पैसे ले रहे हैं ना वहीं से सीखा। यूएस इतना दोगला है, Bharat में राहुल गांधी को ड्यू प्रोसेस ऑफ कोर्ट से बोला कि डिस्क्वालिफाइड है। अमेरिका में freedom of speech, freedom of expression, freedom of फलाना, अपहोल्डिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, सारे के सारे बड़े बड़े निबंध लिख दिए। जैसे बच, जब हम बच्चे थे नहीं बोलते थे ग्रीष्मकालीन अवकाश के ऊपर एक निबंध लिखो 300 शब्दों का कि मैं अपनी नानी के घर गया था, मैंने वहां पे आम खाए थे, वो तो पूरा निबंध लिख दिया इन्होंने अमेरिकन ने। Bharat में कुछ भी होता, अरे अरे Bharat में रिलीजियस फ्रीडम नहीं है, अरे अरे Bharat में माइनॉरिटीज के ऊपर जुल्म हो रहा है, अरे अरे कोई एक खरोच आ जाए किसी को, अमेरिका पुंगी लेके बजाना। अब पाकिस्तान वहां पे है तो अमेरिका चुप है, अमेरिका चुप है, कहता है हम देख रहे हैं, हम देख रहे हैं क्या हो रहा है, 50 लोग मर गए, देख रहे हैं, हम देख रहे हैं, हमें दिख रहा है, हम देखने की कोशिश कर रहे हैं, आगे भी देखते रहेंगे, देख ही रहा है। वैसे ये कर रहा है अमेरिका। अब ऐसा अमेरिका क्यों कर रहा है मैं आपको बता रहा हूं। पाकिस्तान में ये जो पूरा गेम चल रहा है ना, मैंने कल भी आपको बताया था थोड़ा बहुत, लेकिन आज मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। ये जो गेम चल रहा है ना पाकिस्तान में, ये गेम है क्या दोस्तों? ये गेम ये है कि ये चाइना और अमेरिका की लड़ाई है और जो बैटल ग्राउंड है, जो मैदान जंग है, राइट, जो युद्ध भूमि है, वो पाकिस्तान है। इसमें इमरान खान इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें जनरल आसिम मुनीर इंपॉर्टेंट नहीं है, तो लड़ रहे हैं, लड़वाने वाला कौन है, फायदा किसका है? और ये मैं बार बार आपको बता रहा हूं, बार बार आपको बता रहा हूं, पाकिस्तान में आया चाइना का फॉरेन मिनिस्टर जब India से गया था वो, ठीक है, India से गया एससीओ के बाद डायरेक्टली पाकिस्तान गया, उसने पाकिस्तानी आर्मी को सपोर्ट करा, उसने बयान दिया कि we stand with the Pakistan army. ये चाइना का फॉरेन मिनिस्टर बोलकर गया पाकिस्तान में, आप जाके इंटरनेट पे देख लें उसकी, उसके बयान कि we stand with the Pakistan army, ठीक है, वो चला गया, राइट। उसके जाने के 48 घंटे के अंदर एक कांड हो गया। ये जो इमरान खान की अरेस्ट वरेस्ट ये भी होनी थी, चाइना का फॉरेन मिनिस्टर गया और ये सब यहां पे ड्रामा हो गया। क्या हमें समझ में नहीं आ रहा कि कौन किसकी तरफ से बैटिंग कर रहा है? दुनिया बेवकूफ है। मैं आपको बताता हूं, आर्मी चीफ जो है पाकिस्तान का आर्मी चीफ, वो चाइनीज कैंप में है, शहबाज शरीफ चाइनीज कैंप में है, क्योंकि ये लोग चाहते हैं कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर शुरू हो जाए और चाइनीज इन्वेस्टमेंट आए यहां पे। इमरान खान अमेरिकन कैंप में, इमरान खान अमेरिकनों को सौ गालियां दे दे मुंह से कि तुमने मेरी सरकार गिराई है, तुमने साजिश करी है, तुम बुरे लोग हो, तुम गंदे लोग हो, तुम काफिर हो, वो जो बोले। लेकिन इमरान खान ने जो करके दिखाया है प्रो अमेरिका, जो अमेरिका के फेवर में, अमेरिका के हक में जो इमरान खान ने काम करा है ना, वो कोई सोच नहीं सकता। इमरान खान ने चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बंद कर दी। और बताओ, इमरान खान ने चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बंद कर दी। जो जनरल बाजवा था ना, लेफ्टिनेंट जनरल आसिम सलीम बाजवा, आसिम सलीम बाजवा जो कि चाइना का चहेता था, पिज्जा वाला जनरल जो था, जो पिज्जे बेचता था, उसको किसने निकाला? किसने निकाला उसको प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से? किसने निकाला उसको सीपैक की चेयरमैनशिप से? इमरान खान नियाजी ने। Imran Khan was the one who threw threw him out. क्यों? क्योंकि अमेरिका बहादुर से हुक्म आया था। तो लोगों के बीच में पहले अपना एक कॉन्स्टिट्यूएंसी बनाई इमरान खान ने। अमेरिका ऐसा, क्योंकि अमेरिका से नफरत करते हैं पाकिस्तानी। पाकिस्तानी को सिर्फ अमेरिकन डॉलर से मोहब्बत है, अमेरिका से मोहब्बत थोड़ा है। डॉलर ले आओ अमेरिका के डॉलर, लप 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 मुंह से पानी गिर रहा है, लार टपक रही है, पैसा, अमेरिकन डॉलर। सारे के सारे पाकिस्तानी अमेरिकन कॉन्सुलेट के बाहर या अमेरिकन एम्बेसी के बाहर खड़े रहेंगे वीजा लेने के लिए, लेकिन दिल में सबके, जिसको कहते हैं ना कि नफरत है अमेरिका के लिए, उसको पता था इमरान खान को कि ये सब अमेरिका से नफरत करते हैं, डॉलर सबको चाहिए, बंगले सबको चाहिए, वीजा सबको चाहिए, ग्रीन कार्ड सबको चाहिए, लेकिन नफरत भी करनी है, दोगलापन, ठीक है, डबल गेम। तो उसने उस डबल गेम का फायदा उठाया, उसने सारे पाकिस्तानी अपने तरफ कर लिया, अमेरिका को गाली दे देके, ठीक है, अमेरिका को गाली दे दी, सबको कैप्चर कर लिया। अब चुपचाप अमेरिका का एजेंडा चला रहा है इमरान खान। ये बात सच है यार, सीपैक इमरान खान ने बंद करा। सबसे बड़ी बात, एक बात बताओ, किसने बोला कि यहां पे आपके पूरे जो आपके जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं सी पैक के वो लाओ, रिविजिट करो। जबकि बोला था कि उनको पब्लिकली मत बताना। इमरान खान ने पब्लिकली पोल खोल दी सी पैक के कॉन्ट्रैक्ट की, जबकि कॉन्ट्रैक्ट में लिखा था कि आप किसी को बता नहीं सकते, you cannot discuss these contracts with any anybody, these contracts are top secret. ये चाइना और पाकिस्तान ने साइन करा था डॉक्यूमेंट, इमरान खान ने पोल खोल दी कि देखो तुम लोगों ने तो ये, और ठीक करा इमरान खान ने, है चाइनीज चोर, ये बात सही है, लेकिन बात यह है कि इमरान खान जो है कहां का हुक्म बजा रहा है। Imran Khan is a CIA asset, Imran Khan is working for the Americans. मैं बता रहा हूं, जो भी पाकिस्तानी देख रहे हैं और मुझे बोलेंगे ना कि तुम गलत हो, तुम झूठे हो, तुम ऐसा वैसा, मैं सिर्फ एक, एक बात कहता हूं, जो बंदा मुंह से कह रहा है ना उसका बयान है, आप बयान पे कभी बिलीव मत करिए, आप भरोसा मत करिए इमरान खान के बयान पे। कोई बंदा जो कह रहा है, आप उस, मैं हूं, कोई भी हो यार, कोई भी हो, आप कभी मुंह जबानी जो बोलता है उस पर भरोसा मत करिए। जो अमल कर रहा है वो, जो ग्राउंड पे कर रहा है वो, जो उसकी हरकतें हैं उसको देखिए कि ये कर क्या रहा है, बोल कुछ और रहा है, कर कुछ और रहा है। बोल रहा है कि अमेरिका मुर्दाबाद, और अमेरिका के आंखों में सबसे ज्यादा तो खटकता है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, उसका flagship venture China Pakistan economic corridor, इसने वो निपटा दिया, इसने निपटा दिया वो। तो भाई आप ये बताओ कि सीपैक रुकने का फायदा सबसे ज्यादा किसका हुआ? India को कोई फर्क नहीं पड़ता सीपैक से, India को सिर्फ ये फर्क पड़ता है कि गिलगित बाल्टिस्तान और पीओके, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, पीओके, जिसको आप लोग यानी कि पाकिस्तानी जिसको आजाद कश्मीर बोलते हैं, ठीक है ना, that area जो पीओके है असल में, वहां से वो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर आती है। अगर वहां से ना आए तो हमारी तरफ से 10 अरब और डाले चीन यार, हर महीने 10 अरब डाले पाकिस्तान में, सानू की, हमें क्या फर्क पड़ रहा है? डालो पैसे, बिल्कुल डालो, दबा के डालो पैसे। हमने तो कभी तुम्हें नहीं मना करा, हमने कभी नहीं बोला कि भाई तुम पैसे मत डालो, इन्वेस्ट मत करो, दबा के इन्वेस्ट करो यार पाकिस्तान में, डेली नोट डालो। हमारा सिर्फ प्रॉब्लम पीओके से है, हमारा सिर्फ प्रॉब्लम गिलगित बाल्टिस्तान से है, क्योंकि हमारा 1994 का पार्लियामेंट का रेजोल्यूशन यह कहता है कि वो एरिया Bharat का है, that's it. हमें और कोई लेना देना नहीं। जो पाकिस्तानी कहते हैं ना कि दूध और शहर की नदियां बहेंगी तो Bharat को जलन हो रही है, अरे जलन क्या हो रही है यार, क्या बच्चों वाली बातें कर रहे हो? तुम्हारा दो कौड़ी का सीपैक है यार। जितना तुम्हारा चाइना ने टोटल 15 साल में इन्वेस्टमेंट करी ना सीपैक में, 15 साल में चीन का 50 अरब डॉलर का जो टारगेट है 15 साल का, जो चाइना ने अभी इन्वेस्ट करा है, राइट, सीपैक का, उससे ढाई गुना ज्यादा, ढाई गुना ज्यादा हर साल हमारी सिर्फ चाइना के साथ ट्रेड होती है। क्या बात कर रहे हो यार। और चाइना को पता है 70 से लेकर 75 अरब चाइना के फेवर में ट्रेड है, 80 अरब तक लोग कहते हैं कि चाइना के फेवर में ट्रेड है। यानी कि सीपैक जो 15 साल में इन्वेस्टमेंट हुआ है उसका हर साल हम चाइना को उसका डेढ़ गुना एवरी ईयर हम फायदा देते हैं। किस दुनिया में सोते हो पागल, India जल, India जल जाएगा, सब जल रहे हैं हमसे, पता नहीं, एक और मैंने बेवकूफ सुनी पाकिस्तानी यूट्यूब पे आजकल। पाकिस्तानियों को यह भरोसा है, पता नहीं इनका दिमाग है यार, क्या है, तुम लोग क्या खाते हो यार खाने में? रोटी वोटी खाते हो, कुछ और ही खाते हो? मुंह से खाते हो कहीं और से? कान वान नाक वाक में तो नहीं डाल देते कहीं से? एक बात बता, ये पाकिस्तानी एक्चुअली बिलीव करते हैं कि डेढ़ सौ अरब का कोयला है सिंध में, जिससे कि डेढ़ सौ साल तक पाकिस्तान फ्री एनर्जी वो कर सकता है और सबसे अमीर तरीन मुल्क बन सकता है। ये कॉमन पढ़ा लिखा पाकिस्तानी बिलीव करता है। और उससे पूछो कहां है कोयला, निकाला क्यों नहीं? ये तो साजिश है, ये तो सब लोग साजिश कर रहे हैं, हमारे पास तो तेल के कुएं हैं। और तेल के कुएं हैं, फिर तुम रशिया से तेल क्यों मंगा रहे हो? तुम सऊदी अरब से तेल क्यों मंगा रहे हो? वो साजिश है। हमारे पास बड़ी गैस है, पाकिस्तान में इतनी गैस है कि पाकिस्तान दुनिया भर को सप्लाई कर सकता है। तो मैंने बोला भाई तुम्हारी सुई गैस में तो कहते हैं गैस खत्म हो गई, तुम बाकी गैस क्यों नहीं निकाल रहे? साजिश है, पूरी साजिश है। कोई नहीं चाहता कि पाकिस्तानी तरक्की करे। लोग, हम लोग क्योंकि मुसलमान हैं, कलमा पढ़ के ये कौम बनाई थी, कलमा पढ़ के ये मुल्क बनाया था, इसलिए सब जलते हैं। यार मैं I am amazed at the stupidity of the people, I am amazed. They actually believe कि सिंध में डेढ़ सौ अरब का कोयला, अबे निकालो ना, डेढ़ सौ अरब के कोयले के ऊपर जो बैठी कौम है वो एक अरब का भीख क्यों मांग रही है आईएमएफ से? तुम्हें तो आईएमएफ को बुलाना चाहिए, ले बीस अरब ऐश कर, जा ऐश कर मेरी तरफ से। तुम्हें तो यह कहना चाहिए, एक एक अरब के लिए भीख मांग रहे हो दुनिया से, एक एक अरब के लिए पैर पकड़ रहे हो लोगों के, और यहां पे बातें डेढ़ सौ अरब का ये है, ये तेल इतने का है, ये गैस, गैस तो तुम्हारे दिमाग में गैस है और तुम्हारे पेटों में गैस है, जमीन के नीचे कोई गैस नहीं है। वसाइलों से माला माल है, कौन से वसाइल से माला माल है? हमारे यहां पहाड़ भी हैं, हमारे यहां नदियां भी हैं, और किसी मुल्क में पहाड़ और नदियां नहीं हैं, सिर्फ पाकिस्तान में हैं। हद हो गई यार। अच्छा जी, लंदन प्लान इज आउट. ये आप देखिए छोटा सा एक वीडियो इमरान खान का, छोटा सा वीडियो आप देखिए, फिर मैं आता हूं क्या बोल रहा है इमरान खान।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पाकिस्तानियों, अब तो मुझे जेल से जब बाहर आया हूं, मुझे वक्त मिल गया है तहकीकात करने का, तो मुझे अब ये एक मुनज़्ज़म साजिश नजर आई है जिसके तहत जलाई गई हैं गवर्नमेंट बिल्डिंग्स, ये कोर कमांडर का घर जलाया गया है। जो भी मुझे पता चला है कि तखरीबकारों को बीच में डाला गया बंदूकें लेके, उन्होंने लोगों को इश्तियाल दिया, हमारे पास अब वीडियो एविडेंस है इसकी। मैं ये चाहता हूं कि एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी हो, कभी भी जज फैसला नहीं करता जब तक वो दोनों तरफ ना सुने। इस वक्त वन साइडेड बयानियां चल रहे सारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, और वो ये जो सारे माफिया बैठा हुआ है जिन्होंने फायदा उठाया, जिन्होंने बल्कि जिस तरह मुझे पकड़ा गया, फौज मुझे पकड़ के लेके जा रही है, और जिस तरह पकड़ा गया उसका जो रद्द अमल आना था उसका फायदा उठाते हुए सारा नजला तहरीक इंसाफ के ऊपर गिराया है, जो कि और लोग थे करने वाले। और जब भी इंशाअल्लाह इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होगी, हमारे पास वीडियोस हैं जो लोग इसमें शामिल थे जिन्होंने प्लान तरीके से ये सारा किया। जिस पार्टी ने 27 साल कभी किसी किस्म का इंतशार नहीं किया, जिस पार्टी ने जब उसके चेयरमैन को गोलियां लगती है कत्ल करने के लिए, तब भी हमने तो कोई, कोई तोड़फोड़ नहीं की, कोई जलाओ घेराव नहीं किया। जबकि मैंने एक इंटेलिजेंस ऑफिसर का नाम भी दिया, तब तो कुछ नहीं हुआ। तो ये अब एकदम क्या हुआ? ये एक प्लान है, प्लान था पहले से, लंदन प्लान, तहरीक इंसाफ को बैन करना है, इमरान खान को जेल में डालना है, इनके लोगों को हरासा करके जेलों में डालना है, खौफ सदा करना है ताकि कोई निकले ना, ये है प्लान। लेकिन जो भी ये कर रहे हैं, आपको ना तारीख का पता है, ना आपको सियासत का पता है, ना आपको पता है कि ईस्ट पाकिस्तान में हुआ क्या, क्योंकि मैं, मुझे याद है क्या हुआ, कैसे यही कोशिश की गई सबसे बड़ी जमात से और मुल्क को तबाही की, मुल्क को तोड़वा दिया गया। आज उससे भी खतरनाक कोशिश की जा रही है। तो मैं सारी अपनी कौम को कहता हूं कि इस साजिश को आपने शिकस्त देनी है। पुरअमन एहतजाज करना आपका आईनी हक है। हम भेड़ बकरियां नहीं हैं। हम ये जो कोशिश कर रहे हैं कि हम इतने खौफजदा हो जाएं कि ये जो मर्जी करें, हम बस सहमे बैठे रहे कि जी हमें जेल में ना डाल दें। मेरी कौम गौर से सुन लो, ये है वक्त अपनी हकीकी आजादी लेने का। इसको ज-, जाया ना करना, आगे ऐसा वक्त नहीं आएगा। शुक्रिया।
इमरान खान का कहना है कि लंदन प्लान के तहत इमरान खान को अरेस्ट कर दिया जाएगा और इमरान खान को 10 साल के लिए जेल में डाल दिया जाएगा। उनकी वाइफ है बुशरा बीबी, उनको भी जेल में डाल दिया जाएगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन कर दिया जाएगा। उसको एक जिसको कहते हैं कि बैंड ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर दिया जाएगा। इसको कहते हैं लंदन प्लान। लंदन प्लान क्यों? क्योंकि नवाज शरीफ लंदन में बैठा हुआ है और नवाज शरीफ ये कह रहा है कि जी जनाब ऐसा है कि बस लंदन से मैं चलाऊंगा पाकिस्तान, तो पाकिस्तान लंदन चला रहा है। इमरान खान ये कह रहा है कि भाई ये मुझे मारने की भी कोशिश कर रहे हैं और ये कहते हैं कि साहब ये सब पूरा इनकी सेटिंग हो चुकी है, इनकी पूरी की पूरी सेटिंग हो चुकी है। ये, आ, लंदन प्लान के तहत पाकिस्तान आर्मी की और नवाज शरीफ की। और इसका यह कहना है कि देखो, जज, ज्यूरी और एग्जीक्यूशनर, ठीक है, ये जज भी हैं, ये ज्यूरी भी हैं, और जो बंदा जो कसाई है, जो मारता है बंदे को, ये वो भी हैं, ये सब लोग हैं। और अब ये मेरी बेइज्जती करना चाहते हैं, मुझे ह्यूमिलेट करना चाहते हैं जेल में डाल के, और बुशरा बेगम को भी जेल में डालना चाहते हैं, और ये सेडिशन लॉ मेरे ऊपर लगाएंगे। Then they will follow complete crackdown. उसके बाद एक बार मुझे और बुशरा बीबी को जेल में डाल देंगे, पूरी पीटीआई की लीडरशिप के ऊपर क्रैकडाउन करेंगे, और पाकिस्तान की largest and only federal party, जिस तरीके से, सुनिए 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 भाई कहां जा रहा है, जिस तरीके से इन्होंने बांग्लादेश में यानी कि ईस्ट पाकिस्तान में आवामी लीग शेख मुजीबुर रहमान की पार्टी को बैन करा था, बार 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 इमरान खान शेख मुजीबुर रहमान की बात कर रहा है, बार बार अपने आप को कंपेयर कर रहा है शेख मुजीबुर रहमान से, जबकि कंपैरिजन दोनों में नहीं है। शेख मुजीबुर रहमान बहुत बड़ा लीडर था यार, Sheikh Mujibur Rahman was a big big man, he was a big man, and Sheikh Mujibur Rahman is respected in India also. It's not that he is respected in Bangladesh only. Sheikh Mujibur Rahman is very much respected in India also. We have heard stories of Sheikh Mujibur Rahman. I don't belong to Bengal. मैं कभी मैं बंगाल का हूं नहीं, लेकिन I have heard stories about the leadership and the bravery of Sheikh Mujibur Rahman and all that. उन्होंने किस तरीके से सब कुछ करा, मैंने उसकी कहानियां सुनी है। तो मैं यार एक बात मैं, ये इमरान खान अपने आप को शेख मुजीबुर से कंपेयर कर रहा है, बोला कि देखो उसका भी, शेख मुजीबुर रहमान का भी you know वो था पूरा, इन द सेंस की मेजॉरिटी थी उसकी, उसको भी पीएम नहीं बनने दिया, मुझे भी नहीं बनने दिया, मतलब मुझे हटा दिया वहां से। शेख मुजीबुर रहमान को भी जेल में डाल दिया, मुझे भी जेल में डाल दिया। शेख मुजीबुर रहमान की पार्टी के ऊपर क्रैकडाउन हुआ, मेरी पार्टी के ऊपर क्रैकडाउन हुआ, वहां पे भी फौज मुलव्वस थी, यहां पे भी फौज मुलव्वस है, ठीक है। ये बेसिकली उसने चार पांच चीजें निकाल दी similarities between Sheikh Mujibur Rahman and Imran Khan Niazi. और ये लोगों में बार बार ये कह रहा है कि बेसिकली कहने का क्या मतलब है कि अगर तुम मुझे जेल में डालोगे तो पाकिस्तान के साथ वही होगा जो शेख मुजीबुर रहमान को जेल में डालने से हुआ था, यानी कि ईस्ट पाकिस्तान अलग होकर बांग्लादेश बन गया था और पाकिस्तान का बंटवारा हो गया था। अगर तुम इमरान खान के साथ ये करोगे बॉस, तो एक बात ध्यान रखना, पाकिस्तान का फिर बंटवारा होगा। This is what Imran Khan is saying. इसलिए शेख मुजीबुर रहमान और आवामी लीग का बार बार ये जिक्र करता है बंदा daily. That is his message to the army. Pakistan Tehreek Insaf ने बोला है कि नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो नैब और रेंजर्स को हम कोर्ट ले जाएंगे, उनके ऊपर कोर्ट में केसेस करेंगे। और जो इंटीरियर मिनिस्टर है पाकिस्तान का, इंटीरियर मिनिस्टर कौन है? Rana Sanaullah, as well as Punjab and Khyber Pakhtunkhwa chief ministers and police chiefs will be nominated in these cases. सबको नॉमिनेट कर रहा है, सबका नाम डालेंगे और सबको हम कोर्ट में घसीट के ले जाएंगे। और अगर इमरान खान ले गया तो मैं बता रहा हूं इनका बैंड बजा दिया जाएगा, क्योंकि कोर्ट में कौन बैठा है, कोर्ट में कौन बैठा है? उमर अता बंदियाल, इमरान खान का खासुल खास, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। जो इमरान खान को जब लाया गया ना कटघरे में, उसके सामने अक्यूज था इमरान खान, अक्यूज को सामने लाया गया, जज साहब कहते हैं खान साहब आपको देख के बहुत अच्छा लगा, और जाते वक्त कहते हैं खान साहब अपना ख्याल जरूर रखिएगा।
ये चल रहा है पाकिस्तान में, जहां पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एक अक्यूज्ड को कह रहा है कि खान साहब आपको देख के बड़ा अच्छा लगा। क्या बोल सकते हैं दोस्तों, आप बताइए आपको आज का एपिसोड कैसा लगा, और अगर आपको एपिसोड पसंद आया तो उस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम, Bharat माता की जय।